आप सभी सात्यों को जहिंद मेरा नाम प्रबल है अध्यनमंद्र के यूट्यूब चैनल पर आपका मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आप सभी लोगों को पता है कि हम सब लोग डेली अपना लेकर के आते हैं सेलेक्शन स्रीच आप सब लोगों के बीच में और उसमें हम लोग बात करते हैं कम समय में काम की बात अभी आपके BPSC के एक्जाम होने वाले हैं और उसके लिए बच्चों के मन में बिहार जीके को लेकर के बहुत बड़ा हल चल रहता है तो मैं आज आपके बीच में बिहार का एक समाने परिच है जो आपके पेपर के लिए बहुत ही जादा जुरूरी है वो आपके बीच में आज हम प्रस्तोत कर रहे हैं ध्यान से मेरी बातों को सुन आप सभी साथियों को ये बात पता है यगर हम बिहार के बारे में बात करे तो जो हमारा देश है उसमें बिहार एक राज्य है 18.28 राज्य अभी के समय में जमु कस्मिर के केंदर साशित प्रदेश बनने के बाद उस बिहार के अगर बारे में डिसकुशन करें तो बिहार का लोकेशन आप देखेे अगर बिहार के आप आप नौर्थ में देखोगे तो नौर्थ में क्या दिखाई देगा नेपाल, अगर आप वेस्ट में देखोगे तो उत्तर प्रदेश, इस्ट में देखोगे तो वेस्ट बेंगॉल और आप साउत में देखोगे तो जारखंड आपको दिखाई देगा, यानि बिहार के नौर बाउंडरी किसके साथ शेयर करता है नेपाल के साथ करता है तो यानि भारत के में राज्य बिहार के बारे में बात करें तो तीन राज्यों के साथ यह अपनी बाउंडरी को शेयर करता है यूपी के साथ वेस्ट बेंगॉल के साथ जहारखन के साथ और एक इंट्रनिस्ट्रि बाउंडर करता है नेपाल के सब्सक्राइब बात करें कि सर बिहार भारत की कौन से भाग मिछते थे तो भारत के पुर्मी भाग में लेकिन हम एक्जक्लिक बात करें तो हम ऐसे कह सकते हैं कि भारत के उत्तर पुर्वी आपके तो इसको देख सकते हैं तो उत्तर पुरवी राज्य है के तौर पर अप इसको देखी जा थे पब एकक्सांस के बारे में बात करते हैं यानि भिहार का जो अगर राम शांसीः विस्तार के बारे में बात करें तो 24 डिग्री 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकेंड उतरी अक्षांस से शुरू होता है 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकेंड उतरी अक्षांस पे खतम हो जाता है ये बिहार की उतर से दक्षिन आपकी क्या दिखाई देता है विस्तार दिखाई देता है अब 6 विश्टार जिसकों कहते हैं अब आता है वही इसका देशांतर ये विश्टार बताईए यानि पूरव से पश्चिम से पूरव 83 डिगरी 29 मिनट 50 सेकेंड पूर्वी देशांतर से आपके शुरू होता है 88 डिगरी 17 मिनट 40 सेकेंड पूर्वी देशांतर पे जा करके खतम हो जाए लेकिन अब आप लोगों का यही पे सवाल है नौर्थ पे साउथ कितनी लंबाई है और इस ते वेस्ट कितनी लंबाई है आपने बोला कि सर अगर आप बिहार राज्य के बारे में बात करें 1911 के दिल्ली दर्बार में इसकी गोशना होई और 22 मार्च 1912 से बिहार एक राज्य की रूप में आपके काम करने लगा इसलिए हम सब लोग प्रती एक साल बिहार दिवस को 22 मार्च को हम लोग मनाते हैं बिहार दिवस को 22 मार्च को हम लोग मनाते हैं अगर हम बिहार में बात करें तो बिहार में टोटल अगर आप प्रमंडलों की संख्या की बात करें डिवीजन जो आपको दिखाई देता है जो राज्य की जो प्रिसाशनी किकाई है राज्य को प्रमंडल में बाता है प्रमंडल को जिला में जिला को अनुमंडल में सो निन्यानवे सहर के रूप में आपको आता हैं लेकिन प्रमंडल की शंख्या की बात करें तो टोटल डिविजिजन पियार में कितना है तो टोटल 9 है अगर हम अनुमंडल के बारे में बात करें तो टोटल 101 अनुमंडल है तो अगर हम आपके Community Development Block यानि प्रकंड के बारे में बात करें तो 534 है पाइचायत के बारे में से बात करें तो 8406 यह जो मैं आकरा प्रस्तूत कर रहा हूं यह बिहार सरकार के जो official website है उसके according में आपको दे रहा हूं तगर आपको किसी भी प्रकार की आकरे में कहीं पे भी दिक्कत होगा आप डारेक्ट लिक जा करके government और बिहार जो official website है उसके उपर आप चेक कर सकते अगर आपको कभी भी कोई भी confusion या कभी भी आप लोगों को किसी भी point के उपर conflict लगे तो और हमें ब्लेम करने से पहले आपको बिहार सरकार से पूछना पड़ेगा कि यह आकरा आपने क्यों दिया क्योंकि मैं official और authentic source के माध बारे में बात करें तो 199 इससे के साथ महा नगर के बारे में बात करें तो एक माथम और रोभी कौज़では हो जाता है वह पटना हो जाता है कि size बिहार के अगर हम एरिया के बारे में बात करें बियार के जखितरफल कितना दिखाई देता है家 1969500aran 2463시에लोमीटर इसक्वार आपको दिखाई देता है और सबसे ज़्यादा एरिया वाला राज्जी जिला कौन सा है बियार में अर्थिस में आपको पता है और सबसे चूटा कौन सा ये भी आपको पता है अब जो जंगरना 2011 है उसके एक वाडि अगर हम बिहार की टूटल जनसंक्या की बात करें तो 10 करोर 40,99,452 जिसमें अगर हम सबसे ज़्यादा अगर पोपुलीशन के बारे में बात करें तो पतना में आपको दिखाई देता है सबसे कम पोपुलीशन वाला जिला तो सेख पूरा दिखाई देता है जनसंख्या घनतो यानि सबसे ज़्यादा पॉपुलिशन डेंसिटी पूरे के पूरे देश में सबसे ज़्यादा पॉपुलिशन डेंसिटी किसके भी बिहार की है पॉपुलिशन डेंसिटी एक किलोमेटर स्क्वार में रहने वाले लोगों की संख्या होती है टोटल क्या भी तो ग्यारो सो चे पॉपुलेशन डेंसिटी जनसंख्या गनतों हैं सबसे जादा जनसंख्या गनतों सिवहर में और सबसे कम जनसंख्या गनतों आपके कैमूर में आपको दिखाई देता है अब आरे यह बिहार के सेक्स रेशियो की लिंगा नुपात प्रती 10,000 पुलिशों पे आपके महिलाओं की संख्या का जो अनुपात होता है कि इतनी अभी 918 इसमें अगर हम बात करें कि सबसे जादा सेक्स रेशियो तो गोपाल गंज में और सबसे कम के बारे में बात करें तो मुंगेर में लिटरेसी रेट के बारे में बात करें तो देखेगा सबसे ज़्यादा जन संक्या गनत वाला जो राज्य है वो बिहार और सबसे कम लिटरेसी रेट वाला जो राज्य है पूरे बारत में वो बिहार साक्षरता अधर बिहार की 61.80% है जिसमें रोहताथ सबसे ज़्यादा साक्षर जीला है और पुर्णिया सबसे कम आपके साक्षर जीला के तौर पे आपको दिखाई देता है अब अगर हम बात करें कि बिहार में टोटल सर लोक सभा की सीट कितनी है भी चालिस बिहार में राजी सभा की सीट के बारे में बात करें तो 16 बिहार में द्वीश दनी ये बिदान मंडल है द्वी सदनी बिदान मंडल है इसलिए अगर हम बिदान सभा के बारे में बात करें तो 243 और बिदान परिशत के बारे में बात करें तो टोटल 75 आपकी सीटे हैं बारत में छे राजे में दिविश अधन ये बिदान मन्डल है उसमें से एक राज आपका वियार भी आपको दिखाई देता है अगर हम बरतमार में बात करें जब तक मैं आपकी क्लास ले रहा हूं तब तक कि बात करें ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पता नहीं कल को हो सकता है कि फिर से ये पलट जाए और फिर से दूसरे किसी के साथ मिल करके सरकार आपके बना ले और आप हमें कहोगे कि सर आपने ये बताया तो और ये हो गया तो जब तेक मैं class ले रहा हूं तबतेके information के recording बर्तमान में बिहार के जो मुख्यमंतरी है नितिश कुमार नवी बार इन्होंने मुख्यमंतरी के पत की शपत ले हैं तो मुख्यमंतरी को ओ न है नितिश कुमार जो हम राज्यपाल की बारे में बात करें तो राज्यपाल को नहीं राजंद्र विश्वनात और लेकर ब्यार में दो अभी उपमुख्य मंत्री हैं बई एक का नाम में विजय सिना और दूसरे के नाम के अभी समराथ चोधरी अगर ब्यार के तिक्षा मंत्री के बारे में बा अगर आप लोगों को ये सारी बाते समझ में आई यह यह सारी बात करेंगें उपक्षार में अगर मैं आपको बताओं बिहार राज्य के बारे में बात परूँ तो उत्तर से दक्षिन की जो टोटल लंबाई है वो बताना है और आपके इस्ट से वेस्ट की जो आपकी लंबाई है वो आपको बताना है और यह मैंने आपको कलास में बताया भी है तो बिहार उत्तर से दक्षिन तक की टोटल लंबाई कितनी है और इस्ट से वेस्ट तक की टोटल लंबाई कितनी है एक तो बात यह होगे दूसरी बात आपको बताना है कि बिहार के जो पहले मुख्य मंत्री थे उनका नाम क्या था यह दोनों कमेंट में करके आंसर आपको बताने हैं हमें पूरा विश्वास है कि यह जो सेशन है आपके VPSC के आपके एक्जाम में बहुत ज़्यादा फायद मन्द होगा और दूसरी एक्जाम के भी बच्चे देखेंगे तो यहां से अगर कोई क्वेशन बनेगा तो उनको आराम से पेपर में सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको यह सेशन पसंद आया है तो सेशन को लाइक करके गुरुदक्षिना देना है चैनल को सब्सक्राइब करना है और सारे के सारे बच्चों को मेंडेटरी है कि कमेंट करके अपना आंसर जरूर बताना है और अगर और भी किसी टॉपिक के ऊपर आपको क्लास चाह झाल